कि नमस्कार दोस्तो अगर आप दिल्ली विश्वित ध्याल्य से बिकॉम ओनर्स करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है आज हम आपको बिकॉम ओनर्स के टॉप एट कॉलेजों के बारे में बताएंगे हम इन कॉलेजों में की सीटों फीज और पिछले साल की कट ओफ के बारे में तो बताएंगे ही साथ ही आपको इन कॉलेजों के बारे में कुछ रोचक जहनकारी भी देंगे अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना ना भूल है यह सारे कॉलेज एक से बढ़कर एक हैं और करियर के लिहाज से किसी भी कॉलेज में एडमीशन मिलना बहतर होगा तो चलिए एक एक करके सारे कॉलेजों के बारे में जानते हैं स्रीराम कॉलेज ओफ कॉमर्स यानी SRCC की स्थापना 1926 में हुई थी लेकिन नौर्थ केमप प्रिय है यहां विकॉम ओनर्स की कट ओफ डियू में सबसे अधिक होती है 2019 में विकॉम ओनर्स की पहली कट ओफ 98 दिसंबलब 5 प्रतिसत जारी हुई थी यहां विकॉम ओनर्स की 501 सीटे हैं और फीस करीब 90,000 रुपे है पूर्व वित्यमंतरी अरुण जेटली न्यूज एंकर रजस सर्मा और एक्टर गुलसन ग्रोवर SRCC के पूर्वचात रहे हैं कमपनिया SRCC के विध्यार्चियों को प्लेस्मेंट में सबसे अधिक सेलरी ओफर करती हैं लड़कियों का पसंदीदा लेडी स्रीराम कॉलिज ओफ कॉमर्स यानि LSR अपने खूबसूरत केमपस की वज़े से ही नहीं पढ़ाई के साथ साथ कल्चरल एक्टिविटी के लिए भी जाना जाता है कॉलिज ने 2019 में बिकॉम ओनर्स की पहली कट ओफ 98 फीस दी जारी की थी LSR में बिकॉम ओनर्स की 54 सीटे हैं यहां बिकॉम ओनर्स के लिए आपको 60,000 रुपे खर्च करने होंगे मेयमार की, राजनेता आंसान सूकी, सांसद मैनका गांधी और अवनेत्री साक्षी तनवर जैसे हस्तियां कॉलिज की पूर्व छात्राएं रही हैं नौर्थ केंपस में मौजूद हिंदू कॉलिज 120 साल पुराना है पढ़ाई से लेकर कल्चरल प्रोग्राम में इसके स्टुडेंट्स ने अपना खूब नाम कमाया है फिल्म डिरेक्टर इम्तियाज अली, किर्केटर अजे जडेजा और गौतम गंभीर नहीं हां से पढ़ाई की है हिंदू कॉलिज को इस्टार कॉलिज का दर्जा प्राप्त है 2019 में विकॉम ओनर्स की कट ओफ 98.5% की गई थी यहां विकॉम ओनर्स की 62 सीटे हैं और 55,000 रुपे फीस है डियू का स्री वेंकेटेश्वर कॉलिज साउथ केंपस में अपनी हाई कट ओफ के लिए जाना जाता है कॉलिज क्लासिकल डांस, क्लासिकल म्यूजिक और क्विज डिबेटिंग सोसाइटी के लिए भी मसूर है यहां विकॉम ओनर्स की 101 सीटे हैं और 2019 में इस कोर्स की 97.75 फीसद कट ओफ ते की गई थी विकॉम ओनर्स की फीस 38,000 रुपे हैं क्रिकेटर रिसव पंत और गैजट गुरू राजीव मखान यहां के चात रहे हैं महान सिक्षावेद महात्मा हंसराज के नाम पर बने हंसराज कॉलेज की स्थापना 1948 में हुई थी नौर्थ केंपस का यह कोईट कॉलेज अपने कल्चरल रंगों के लिए जाना जाता है पढ़ाई में भी इसे टॉपर्स मिले हैं तो कई कलाकार भी यहां से निकले हैं बॉलीबुड अभिनेता सारुक खान उद्योग पती नवीन जिंदल डिरेक्टर अनुराक कश्यप राजनेता करन रिजेजू और अजय माकन ने यहां से पढ़ाई की है इस कॉलेज में विकॉम ओनर्स की 208 सीटे हैं और 2019 में पहली कट ओफ 98.25 प्रती सत्य की गई थी यहां की फीज 63,000 रुपे है सिक्षाविद राय केदारनाथ ने 1917 में रामजस कॉलेज की स्थापना की थी इस कॉलेज के स्टुडेंट्स ने भारत छोडो आंदोलन में सक्रे रूप से भाग लिया था रामजस कॉलेज अपनी वर्ल्ड क्लास फेकल्टी के लिए भी फेमस है एक्टर मनोजवाजपई, डिरेक्टर प्रिकास जह, क्रिकेटर प्रवीन, कुमार और राजनेता वजेंद गुपता ने यहां से पढ़ाई की है यहां विकॉम ओनर्स की 44 सीटे हैं और 2019 में पहली कट ओफ 98 फीज दी जारी की गई थी विकॉम ओनर्स के लिए रामजस में आपको 40,000 रुपे खर्च करने होंगे नौर्थ केंपस में मौजूद किरोडिमल कॉलिज को अमिताव बच्चन के कॉलिज के रूप में भी जाना जाता है इस कॉलिज की स्थापना 1954 में हुई थी अमिताव बच्चन के अलावा इस कॉलिज से राजनेता नवीन पतनायक, डिरेक्टर एक्टर सतीश कौसिक, गायक केके और एक्टर शक्ती कपूर पढ़ाई कर चुके हैं किरोडिमल कॉलिज का प्लेस्मेंट सेल बहुत एक्टिव है और यहां के स्टुडेंट्स को अच्छी कंपनियों में नौकरी मिलती है यहां बिकॉम ओनर्स की 85 सीटे हैं और 2019 में पहली कट आफ 97 में फीस दी जारी की गई थी किरोडिमल कॉलिज में बिकॉम ओनर्स की फीस 42,000 रुपे है नेताजी नगर इस्थित दिल्ली कॉलिज ओफ आर्ट एंड कॉमर्स यानी DCAC की स्थापना 1987 में हुई थी साउथ दिल्ली के स्टुडेंट्स के बीच कॉलिज का फैस्ट एम्ब्रोजिया बहुत फेमस है करना जरूरी होता है कॉलिज का प्लेस्मेंट सेल स्टुडेंट्स को नौकरी ढूणने में बहुत मदद करता है DCAC में बिकॉम ओनर्स की 133 सीटे हैं और 2019 में कट ओफ 97.25 फीस दी तै की गई थी बिकॉम ओनर्स की फीस 30,000 रुपे के करीब है इन कॉलिजों के अलावा DU के अन्य कॉलिजों में भी बिकॉम ओनर्स की अच्छी पढ़ाई होती है इन में स्री गुरू गोबिन सिंग कॉलिज ओफ कॉमर्स, इंदरप्रस कॉलिज फोर वुमेन, आत्मा राम सनातन धर्म यानी A.R.S.D., गारगी कॉलिज और जीजस एंड मेरी कॉलिज सामिल है हमें उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके बहुत काम आएगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें यदि पसंद ना आया हो तो एक बार कमेंट करकर जरूर बताएं ताकि हम आगे की वीडियो में सुधार ला सकें इसके अलावा करियर से संबंदित अन्य सवाल भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद